लोगसभा चुनाओ के बाद प्रदेश कोंग्रेश संगठन में बदलाव की चर्चाओं पर अब ब्रेक लग गया है PCC में आयुजित प्रेस वारता में एक सवाल के जवाब में PCC चीफ सचिन पाइलेट ने कहा कि बदलाव एक सतत प्रक्रिया है लेकिन लोगसभा चुनाओ के बाद पार्टी का पूरा संगठन पंचाय चुनाओ में जुटेगा पाइलेट ने कहा कि समय समय पर संगठन में बदलाव होते रहते हैं लेकिन सभी कारेकरताओं का एक ही उद्देश्य है पाइलेट ने कहा कि लोकसभा चुनाव में कॉंग्रेस मिशन में 25 में पूरी तरह काम्याब होगी और इसके बाद संगठन का अगला लक्ष पंचय चुनाव रहेगा पाइलेट ने इस बयान के बाद माना जा रहा है कि कॉंग्रेस संगठन में लोगसबाद चुनाव के बाद किसी तरह का बदलाव नहीं होगा पार्टी आगा में निकाय और पंचय चुनाव की तैयारी करेगी महात्मा गानी जी के हत्यारे को इस पकार से सम्मानित करने की जो बात बोल रहे हैं उन लोगों को इस राजनितिक डाइरे से आप बिलकुल बहार हो दाना चाहिए बाजपा चुनाव हारेगी क्योंकि छे चड़नों के चुनाव में लगातार रोग पिछड़ रहे हैं और अंतिम जरन का मद्दान 19 तारिक को होगा और 23 तारिक को कॉंग्रेस और हमारे सयोगी दल्द हम मिलकर सरकार मनाएंगे देश के अंदर और हमारा जो मिशन 25 है राज जो मिलकी जहां समारी सरकार बनी है मिशेश रूप से 36 गरने मद्दपदिश और राजिस्तान के